Good morning all of you. Good morning all. Very good morning. Good morning Aryan. Good morning Kaushika. Good morning Swati, Swayam, Sakshi, Khushboo, Reli. Good morning Priyadarshini, Manjari, Maithili. Good morning Lavanya, Devang. Good morning Vaibhav. Very good morning all. Okay students, तो चलो आज का सेशन हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं और आज के इस सेशन में हम लोग जो टेस्ट पेपर का जो डिस्कशन यहाँ पे कर रहे थे, ओके, कब हुआ था बेटा ये टेस्ट आप लोगों का? संडे को हुआ था। ओके, तो इस टेस्ट पेपर का जो हम लोग यहाँ पे डिस्कशन कर रहे हैं, जिसमें हमने जनरली इसके फोर पार्ट अब में हमने इसे डिवाइड किया है। पार्ट वन हो चुका है, लेक्चर अपलोड हो गया यूट्यूब पे, आपको मिल गई होंगी रिकॉर्डिंग। पार्ट टू थ्री भी हो चुका है। आज हमारा फोर्थ पार्ट है, ठीक, और आज हमारा ये डिस्कशन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। ओके, चलो तो कंटिन्यू करते हैं, स्टार्ट करते हैं जल्दी से, और रिस्पॉन्स सभी लोगों को देना है, ठीक है। ओके, जस्ट वेट। तो यहाँ पे जो है आप लोगों से फर्स्ट क्वेश्चन जो रहेगा, कहाँ तक के हो गया था डिस्कशन ये बताओ पहले तो। 137, 138 हो गए थे, ये दोनों भी हो गए थे। ओके, 139, 140 ये हो गया था। कहाँ से स्टार्ट करना है फिर आज? 142 से स्टार्ट करना है। 142 भी हो गया था, नहीं हुआ था। 142 का आंसर क्या है? 142 भी हो गया है। 143 से स्टार्ट करना है ना। चलो गुड, चलो तो क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 143, जिसमें यहाँ पे क्या पूछा है बेटा, which point is incorrect about transport of gases. Okay, तो इसमें गैस का ट्रांसपोर्ट कैसे होता है ये हम लोगों ने देखे थे बेटा। एक तो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट होगा, ओके, दूसरा क्या देखे थे हम लोगों ने ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट के साथ ही साथ हम लोगों ने यहाँ पर ट्रांसपोर्ट जो देखे थे ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड का। तो ऑक्सीजन का जो ट्रांसपोर्ट होता है, एक तो प्लाज्मा मतलब आरबीसी की हेल्प से और प्लाज्मा की हेल्प से होता है, ये देखे थे 97% ऑक्सीजन जो है वो ट्रांसपोर्ट करता है ऑक्सीजन, याद आ रहा है बेटा। कार्बन डाइऑक्साइड का भी हम लोगों ने ट्रांसपोर्ट देखे थे। तो इस रिस्पेक्ट में नियरली 20 से लेके 25% CO2 transport हो रहा है with the help of RBC, means haemoglobin के फॉर्म में, ठीक है। और इनकरेक्ट पूछा है तो ये ऑप्शन तो करेक्ट है। About 7% CO2 is carried in dissolved state through plasma, ये भी सही है। About 97% CO2 is transported by plasma of blood, ये भी सही है क्या? नहीं है। 97% CO2, no, very good बेटा, 97% जो है नहीं होता है, तो ये इनकरेक्ट हो गया। और 3% ऑक्सीजन जो है डिजॉल्व स्टेट में with the help of plasma, तो ये भी सही है। मींस ये इनकरेक्ट है और हमको ये फाइंड करना था इस क्वेश्चन में, समझे? ओके चलो तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अभी। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर जो है क्या कह रहा है बेटा, consider the following four statement. और फोर स्टेटमेंट में आप लोगों को यहाँ पे क्या दिया है, फर्स्ट ऑप्शन, पहले तो क्या पहचानना है ये देख लो, ऑल आर करेक्ट, ठीक है, include all the correct option हमको पहचानना है। ओके, तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या कह रहा है यहाँ पे हम लोगों को, coronary artery disease often refer to as atherosclerosis, क्या ये सही है? हाँ होता है, सीएडी एथेरोस्क्लेरोसिस जो है कहते हैं। Heart failure mean when heart muscle suddenly damage, ऐसा होता है क्या? इनकरेक्ट है। इसमें क्या करेक्ट आएगा बेटा इस ऑप्शन में, ऑप्शन बी में हार्ट पंप होता है, है ना? ओके वेरी गुड। फिर ये इनकरेक्ट हो गया। हाई ब्लड प्रेशर जिससे हार्ट डिसीज होता है और वाइटल ऑर्गन ब्रेन और किडनी भी अफेक्ट होता है। ओके, तो ये भी सही है। और लास्ट ऑप्शन जो है angina occurs due to condition that affect the blood flow, ये राइट है ये रॉन्ग है? ये भी करेक्ट है, वेरी गुड वेरी गुड। तो इस तरह से इसका करेक्ट ऑप्शन क्या बनेगा बेटा? हाँ, एंजिना पेक्टोरिस होता है। किसकी वजह से होता है बेटा? ब्लड फ्लो के अफेक्ट होने की वजह से होता है। ओके, तो ए, सी और डी ऑप्शन, ये तीन ऑप्शन जो है यहाँ पर करेक्ट होते हैं। ओके, तो इस तरह से यहाँ पे option D is the correct answer for this question. Given below in a table showing various blood group and donor compatibility. इसमें इनकरेक्ट ऑप्शन मैच करना है। एनसीईआरटी का ही ये डायरेक्टली स्टेटमेंट और डेटा आपको एज इट इज ऐसा ही दे दिया है। ओके, क्या फाइंड करना है इसमें? हेलो, इसमें हमें क्या फाइंड करना है सबसे पहले तो ये मालूम होना चाहिए। तो इसमें इनकरेक्ट ऑप्शन मतलब कॉम्पेटिबल है या नहीं है, ये हम लोगों को यहाँ पे फाइंड करना है। चलो देखते हैं यहाँ पर क्या आएगा। पहली चीज तो ब्लड ग्रुप ए दिया है, बी दिया है, ए बी दिया है और ओ दिया है। ठीक है, ब्लड ग्रुप ए पे एंटीजन ए होगा, बी पे एंटीजन बी होगा, ए बी पे दोनों भी एंटीजन होगा और ओ पे कोई भी एंटीजन नहीं होता। क्या ये वाला कॉलम सही है? जल्दी से रिस्पॉन्स करो, क्या ये वाला कॉलम सही है? यस और नो? वेरी गुड, ग्रेट। चलो सभी लोगों का आंसर यहाँ पे आ रहा है, ये सही है। ऐसा कोई पर्सन है जिसका आंसर नहीं आ रहा है? चलो फिर अब हम देखेंगे, ये तो एंटीजन के रिस्पेक्ट में हो गया, मतलब हम जानते हैं कि जो ब्लड ग्रुप होता है उसी के रिस्पेक्ट में वही एंटीजन भी होता है। ठीक है, जो ब्लड ग्रुप रहेगा वही एंटीजन होगा। अब हम एंटीबॉडी देखेंगे तो हम जानते हैं कि ब्लड ग्रुप यदि ए है और इसके पास एंटीजन ए है तो एंटीबॉडी कौन सी होंगी, जल्दी बताओ। एंटीबॉडी इसके पास जो रहेगा वो रहेगा बी। तो एंटीजन ए है, एंटीबॉडी बी, ये सही है। एंटीजन बी है, एंटीबॉडी बी है, क्या ये सही है? क्या गलत हो गया है? तो ऑप्शन ए तो करेक्ट है, बट ऑप्शन बी यहाँ पे इनकरेक्ट हो रहा है, क्योंकि एंटीजन बी के साथ यहाँ पे एंटीबॉडी जो है ए आना चाहिए, समझे? चलो यहाँ पे देखते हैं, दोनों भी एंटीजन है तो यहाँ पे दोनों भी एंटीबॉडी नहीं होना चाहिए।
यस और नो कि होना चाहिए? नील होना चाहिए। और जब यहाँ पे दोनों एंटीजन नहीं है तो क्या यहाँ पे दोनों एंटीबॉडी आएगी? ऑप्शन फोर में आएगी। ओके, मींस यहाँ पे हमारा एक ये वाला और एक ये वाला स्टेटमेंट गलत हो रहा है, बट अभी यहाँ से यहाँ तक के ये दो ऑप्शन करेक्ट है, मतलब वन और फोर्थ ऑप्शन जो है करेक्ट है। ओके, क्वेश्चन में क्या पूछा है, करेक्ट पूछा है या इनकरेक्ट पूछा है? क्वेश्चन में क्या पूछा था? हेलो, इनकरेक्ट पूछा है? आर यू श्योर इनकरेक्ट ही है? हाँ, तो अभी देखिए आगे बढ़ते, इनकरेक्ट पूछा है, चलो ठीक। तो अब देखिए यहाँ पे डोनर ब्लड ग्रुप, मतलब ए वाला ब्लड किसको दे सकता है ऐसा बोलेंगे या ये किससे ले सकता है ऐसा आएगा, बताओ। इसका डोनर ब्लड ग्रुप ऑप्शन ए में दे सकता है, मतलब ए को ब्लड ग्रुप ए भी दे सकता है और ओ भी दे सकता है, ऐसा है, ऐसे आएगा। तो उसके अकॉर्डिंग ये आंसर जो है, ये वाला ऑप्शन ये करेक्ट हो जा रहा है, ठीक है। ये दो ऑप्शन तो पहले ही एलिमिनेट हो गए, नहीं एलिमिनेट नहीं हुए, इनकरेक्ट पूछा है ना, तो इनकरेक्ट में ये दो इनकरेक्ट आ रहे हैं, मतलब हमको इन दोनों से पहचानना है कौन सा इनकरेक्ट है, ऐसा रहेगा। हेलो, ऐसे आएगा क्या बेटा? इधर का कोई रिलेशन ही नहीं है, हमको कॉम्पेटिबिलिटी पूछा है, तो कॉम्पेटिबिलिटी इस कॉलम के अकॉर्डिंग बनती है, समझे? तो ए वाला जो है ए को और ओ वाला भी ए को दे सकता है, बी वाला बी को और ओ वाला भी बी को दे सकता है, तो ये दोनों तो डोनर है, कॉम्पेटिबल है। फिर ए बी वाला ए बी को दे सकता है, सही है। क्या ब्लड ग्रुप ए इसको दे सकता है क्या, बताओ। आपको मैंने एक चीज बताया था, यूनिवर्सल रेसिपिएंट कौन सा है बेटा? Universal recipient, universal recipient A B है, तो यहाँ तो सारे ऑप्शन आ गए, मतलब ये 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 सारे के सारे इसको ब्लड दे सकते हैं, सही है। और अब ओ वाला ओ को दे सकता है, क्लियर हो गया। अब बताइए मुझे यहाँ पर कि इसका आंसर क्या आएगा। अब क्या पूछा था इसमें और आंसर क्या आएगा अब आप बताइए। सेकंड और थर्ड जो है वो रॉन्ग है, है ना।
बाकी लोग हेलो रिस्पॉन्स करिए जल्दी जल्दी। आपको यहाँ पे प्रॉब्लम हुआ होगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। क्या बोला है, जो टेबल है जो ब्लड ग्रुप का, इसमें डोनर कॉम्पेटेबिलिटी को आइडेंटिफाई करना था और उसमें इनकरेक्ट ऑप्शन कौन से हैं वो आइडेंटिफाई करना था। ओके, क्या बोल रहे हो बेटा प्रहलाद? ओ यूनिवर्सल डोनर है, O negative rare donor to all type of blood group. हाँ देखिए बेटा, इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम किसी एक ऑप्शन पे नहीं जा सकते, सेकंड और थर्ड ऑप्शन दोनों भी सही आएगा, बट एक्चुअली ये यहाँ पे या तो ये मिसप्रिंट है या तो फिर ये मिसप्रिंट है, समझे? तो इसमें से कोई एक होना चाहिए या फिर ऑप्शन में यहाँ पे more than two option correct ऐसा ऑप्शन आना चाहिए। मीन्स इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे दो ऑप्शंस बनते हैं, ऑप्शन बी मतलब सेकंड वाला और ऑप्शन थर्ड वाला, समझ गए? तो आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में कंफ्यूजन हुआ होगा। ओके चलो नेक्स्ट इसमें जाते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 146। ओके, और 146 में क्या पूछा गया बेटा, किस चीज को लेके पूछा हुआ है? ये डायग्राम, ये पिक्चर्स, ये पढ़ाया हूं मैंने आपको, याद है क्या? डायग्राम देखते ही किस चीज का डायग्राम लग रहा है बेटा ये आप लोगों को? वेरी गुड, हार्ट साउंड का है। तो हार्ट साउंड में एक साइड आप लोगों को इंटेंसिटी बता रहा है और एक साइड उसका साउंड कितना आ रहा है वो बता रहा है, समझ गए? तो अब देखते हैं यहाँ पे आंसर क्या आता है। तो पहली चीज तो ए, कौन सा वाला बेटा? ये वाला, ये हो गया। तो साउंड शार्प है और पिच भी हाई है, दिख रहा है बेटा हाई पिच? चलो पिच हाई है। यार ये आज ना मार्कर जो है लैगिंग कर रहा है, प्रॉब्लम आ रहा है ना। बी में क्या है? Appear at the beginning of joint diastole. कौन सी इसकी बात हो रही है बेटा? ये वाली, ठीक है। मतलब ये हो गया बेटा फर्स्ट हार्ट साउंड और ये हो गया सेकंड हार्ट साउंड। मींस ये लब है कि डब है? ए लब है या डब है? लब में इंटेंसिटी ज्यादा होती है बट टाइम कम होता है, मतलब ए हो गया लब, समझ गए? तो ये वाला बी हो जाएगा डब। अब मुझे बताओ डब जो है वो कब आता है? क्या ये ऑप्शन बी जो यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है ये सही है क्या? बिगिनिंग ऑफ ज्वाइंट डायस्टोल वाला स्टेटमेंट सही है?
नहीं है? डब कब होता है? लब में इंटेंसिटी कम होती है। ए जो है वो डब है। Lub take max time and intensity low. Very good बेटा, ग्रेट। यही तो मैं जानना चाह रहा हूँ आपके कंसेप्ट कितने क्लियर है। आप चाहो तो वॉइस में भी एक्सेस ले सकते हो मुझसे। आपको याद होगा हम लोगों ने यहाँ पे जो कंसेप्ट पढ़े थे, तो उस कंसेप्ट में हमने यहाँ पे क्या देखे थे बेटा, एक हम लोगों ने यहाँ पे लब देखे थे और एक हम लोगों ने डब देखे थे। तो लब जो होता है ये फर्स्ट हार्ट साउंड है हमारा, डब जो है ये सेकंड हार्ट साउंड है। ओके, फर्स्ट हार्ट साउंड जो होता है ड्यूरेशन जो है लॉन्ग होता है, ट्रिक भी बताया था मैंने। ड्यूरेशन जो होता है लब का ये कैसा होता है बेटा, लॉन्ग ड्यूरेशन होता है, बट डब का जो है ड्यूरेशन जो है ये शॉर्ट ड्यूरेशन होता है। समझ गए? तो यहाँ पे इसका वॉइस जो है ये बहुत ज्यादा आएगा, बट इसका वॉइस बहुत कम आएगा। मतलब इस तरह से ड्यूरेशन हमको बी में ज्यादा दिख रहा है, वॉइस इसकी कम है, मतलब B is the first heart sound. First heart sound means lub हो गया। तो ए जो हो गया ये क्या हो गया बेटा, ए क्या हो गया बताओ फिर, ए जो हो गया सेकंड हार्ट साउंड हो गया। अब लब जो है किसके क्लोजर की वजह से हो रहा था ये बताओ। Lub is the closure of, lub is the closure of which type of valve? Very good, atrioventricular valve, bicuspid and tricuspid. और एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व जो है क्लोज कब हो रही थी ये बताओ मुझे, जब क्या हो रहा था? एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व कब क्लोज होती है कार्डियक साइकिल के रिस्पेक्ट में आप बताओगे मुझे। नहीं बेटा, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व जब एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा तब क्लोज होगी क्या? क्या कह रहे हो ये? जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल होगा तब क्लोज होंगी बेटा, समझे? During the ventricular systole. Very good. और सेमिलुनर वॉल्व कब क्लोज होंगी? सेमिलुनर वॉल्व ज्वाइंट डायस्टोल के टाइम पे क्लोज हो सकती है क्या?
Semi lunar valve joint diastole के टाइम पे क्लोज हो सकती है क्या? हाँ, एट्रियल सिस्टोल में नहीं, वेंट्रिकल डायस्टोल या फिर ज्वाइंट डायस्टोल के टाइम पे सेमी लूनर वॉल क्लोज रहेगी। तो अब देखिए यहाँ पे ए जो है sharp sound with high pitch, ये सही है। Appear at the beginning of joint diastole, A की बात हो रही है, ए मतलब यही वाली बात हो रही है। तो ये जो है ये ज्वाइंट डायस्टोल के टाइम पे अपीयर होगा, समझे? तो ये वाला ऑप्शन भी आपका सही हो रहा है, सही दिख रहा है बेटा? हेलो, समझ रहे हैं ना? अभी कंसेप्ट क्लियर रहेंगे तो ही इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। फिर अपीयर एट द, अब सी की बात कर रहे हैं यहाँ पर, सी तो ऑप्शन में नहीं, अरे यार ये ए बी सी किस तरह से दिया हुआ है, A B C D E F G, A किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है? क्वेश्चन तो इनकम्प्लीट दिख रहा है यार मेरे को इसमें। चलो ठीक है, कंटिन्यू करते हैं। Sharp sound with high pitch appear at the beginning of, अच्छा एक मिनट है ना, which of the following statement are true for sound A. अच्छा अपने सारे क्वेश्चन नहीं पढ़े ना इसलिए गड़बड़ हो रहा है। True for sound A, A के रिस्पेक्ट में, मतलब सारे क्वेश्चन हमको इसके रिस्पेक्ट में देखना है, ठीक है। तो ए भी सही है, बी भी सही है। बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, ये वाला ऑप्शन मैच नहीं करता यहाँ पर। फिर appear at the beginning of ventricular diastole, ये भी मैच करता है, मैच करता है। फिर appear 0.3 second past after atrial systole, क्या ये सही है क्या? नहीं है। कितना होता है, कितना आएगा? 0.1 थोड़ी आएगा यार। ऊपर डायरेक्टली वेंट्रिकुलर डायस्टोल दिया है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल कितनी देर का होता है? 0.1 का होता है क्या? वेंट्रिकुलर डायस्टोल कितनी देर का होता है? वेंट्रिकुलर सिस्टोल कितनी देर का होगा? 0.3, तो बचा कितना? 0.5, समझे? वेरी गुड। तो ये ऑप्शन भी मैच नहीं कर रहा है, लेकिन अपीयर 0.5 सेकेंड फिर पास्ट आफ्टर एट्रियल सिस्टोल, ये रहता तो सही होता, बट ये गलत हो गया। फिर close due to closure of semilunar valve, क्या सही है क्या ये? सेमिलुनर वॉल के क्लोज में क्या ये वाला साउंड आएगा? वेरी गुड, सही है। फिर cause due to closure of cuspid valve, नहीं, ये बी के लिए बोल रहा है, ए के लिए नहीं आएगा। तो कितने ऑप्शन मैच हो रहे हैं बताओ? ए बी डी और एफ, कौन सा ऑप्शन आएगा इसके अकॉर्डिंग आप? ए बी डी और एफ ऑप्शन ऑप्शन डी आ जाएगा, है ना यार, बी आ रहा, अच्छा हाँ ऑप्शन बी आ रहा है, A B D F correct. यहाँ पे जो आंसर रहेगा ये वाला हो जाएगा, समझे? अच्छा क्वेश्चन था, ट्रिकी क्वेश्चन था। और जितने स्टूडेंट ने क्लास अटेंड किए हैं, कंसेप्ट उनका क्लियर है, तो इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएँगे, समझ गए? तो 63 स्टूडेंट मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। वॉइस एक्सेस चाहिए, हैंड रेज करो बेटा, ये लो, एक्सेप्ट करो, बोलो।
सर आपने बोले due to closure of semilunar valve से लब आता, लेकिन due to closure of cuspid valve से लब आता है ना?
लब डब, हाँ बेटा, लब जो होता है due to closure of atrioventricular valve Means bicuspid tricuspid valve.
Cuspid valve.
Dub जो होता है वो सेकंड हार्ट साउंड है जो कि सेमिलुनर वॉल्व की वजह से आता है।
Yes sir.
मैंने ऐसे ही तो बताया बेटा इसके पहले,
सर ऐसे ही बताया आपने।
हाँ यही बताया मैंने। देखो अब ये इरेज कर दिया, आ रहा है क्या अपना, क्या हो गया? जस्ट वेट बेटा, हाँ वो सब इरेज हो गया बेटा, ठीक है। जो यहाँ पर राइटिंग टूल था अपना वो सब इरेज हो गया, और राइटिंग के साथ साथ बाकी भी गायब हो गया। वेट करो थोड़ा सा, मुझे प्रिंट आउट इंसर्ट करना पड़ेगा इसमें, एक मिनट। हाँ चलो तो आगे कंटिन्यू करते हैं। कार्डियक साइकिल का ड्यूरेशन में कंफ्यूजन हो रहा है बेटा रेली को? ओके बेटा समझा दे रहा हूँ, बहुत सिंपल है यार, कुछ भी नहीं है, ठीक है। एक बार रिवाइज कर लेते हैं हम लोग कार्डियक साइकिल, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। देखिए कार्डियक साइकिल के रिस्पेक्ट में यदि हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे क्या होता है, देखो बेटा, सिर्फ आप ये वाला डायग्राम याद रखो। एक ये जो सर्कल है, इस सर्कल को हाफ कर दो ऐसा, और हाफ होने के बाद फिर ये वाला सर्कल को आप यहाँ से इस तरह से ड्रॉ कर लो, ठीक है। तो सबसे टोटल हमें मालूम है कार्डियक साइकिल जो होती है वो होती है 0.8 सेकेंड की, ठीक है। आज मेरा मार्कर जो है प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है, ठीक है, तो राइटिंग सही नहीं हो पाएँगी।
अब 0.8 सेकेंड है तो अब इसमें इवेंट कौन कौन से हो रहे हैं, पहले चीज तो आपको ये मालूम होना चाहिए। तो एक तो एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगा, तो एट्रिया जो कॉन्ट्रैक्ट होगा तो उसको हम क्या कहेंगे बेटा, एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन एट्रिया सिस्टोल होगा। क्या होगा बेटा, एट्रिया का सिस्टोल होगा। एक ये याद रखना है। जब एट्रिया सिस्टोल होगा तो इसी के जस्ट बाद बेटा एट्रिया रिलैक्स भी होगा। जब एट्रिया रिलैक्स होगा तो एट्रिया का क्या होगा, डायस्टोल होगा। फिर एट्रिया के बाद फिर वेंट्रिकल पे आ जाते हैं हम लोग। तो फिर वेंट्रिकल जो है, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा तो फिर वेंट्रिकल क्या होगा, वेंट्रिकल सिस्टोल हो जाएगा। फिर वेंट्रिकल सिस्टोल हुआ तो वेंट्रिकल सिस्टोल के बाद फिर क्या आएगा, वेंट्रिकल डायस्टोल भी आ जाएगा, समझे, वेंट्रिकल डायस्टोल। बट यहाँ पे क्या हुआ, एनसीईआरटी ने जो हमें बताया है, एक तो एट्रिया का सिस्टोल बताया है, वेंट्रिकल का सिस्टोल बताया है, और ये जो डायस्टोल है वो दोनों के डायस्टोल को नहीं ले रहा है, वो दोनों को मिला के एक टर्म बता रहा है हमें, जिसे कहते हैं ज्वाइंट डायस्टोल। क्या कहते हैं उसे, ज्वाइंट डायस्टोल कहते हैं। अब ये जो ज्वाइंट डायस्टोल है ये एक टाइम यहाँ पे आ गया। तो अब देखिए यहाँ पे एट्रियल सिस्टोल, तो यहाँ पे हम जानते हैं कि ज्वाइंट डायस्टोल जो होता है ये होता है 0.4 सेकेंड का, क्योंकि दोनों मिला के बोल रहे हैं इसलिए हम इसको सबसे ज्यादा लेंगे। तो ज्वाइंट डायस्टोल जो रहेगा ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 0.4 सेकेंड का, समझ गए। तो एट्रियल सिस्टोल कितनी देर का था, तो कौन सा पार्ट बेटा इस डायग्राम को याद रखेंगे, तो ये वाला, तो ये होता है 0.1 और 0.8 तक के हमको कैलकुलेशन करना है पूरा। तो जब ये 0.1 है और 0.4 है तो ये कितना हो गया 5, बचा कितना 0.3, तो ये यहाँ पे आ जाएगा 0.3 सेकेंड। तो अब देखो 0.1 क्या है बेटा, ये एट्रियल सिस्टोल की बात हो रही है, और वेंट्रिकल सिस्टोल क्या है 0.3। ये इतना डेटा हमारे को हमारे एनसीईआरटी ने प्रोवाइड किया है। बट सबसे ज्यादा कंफ्यूजन कहां पर हो रहा है, सबसे ज्यादा कंफ्यूजन हम लोगों को हो रहा है कि जब सिंपल एक किसी सिंगल डायस्टोल की जब बात होती तब क्या करना है। तो तब बात होती तो देखो जब एट्रिया सिस्टोल की बात हो रही है तो सिर्फ एट्रिया डायस्टोल यदि हम समझेंगे तो फिर ये क्या है, तो 0.1 सेकेंड का सिस्टोल है तो ये डायस्टोल कितनी देर का हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा 0.7 सेकेंड का। और जब वेंट्रिकल सिस्टोल 0.3 का है तो वेंट्रिकल डायस्टोल की हम बात करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 0.5 का, समझे? लेकिन जब दोनों सिस्टोल का टाइम ड्यूरेशन हमने 0.3 और 0.1 रखे, मतलब 0.4, तो दोनों जब रिलैक्स होंगे तो इसका टाइम ड्यूरेशन कितना होगा? 0.4। सिंपल है, क्लियर हो गया बेटा रियली? अब कंफ्यूजन नहीं होगा, किसी को भी कंफ्यूजन नहीं होगा। ओके, चलो जहाँ पे भी डाउट आता है आप लोग मुझसे पूछ लिया करो, ठीक है। कंसेप्ट क्लियर हो गए तो आपको आगे जाके कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग अभी। और नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा था, कौन से नंबर के क्वेश्चन पे पहुँच गए थे हम लोग? ये वाला हो गया था, ये भी, ये वाला है ना, 147। ओके, लब का ड्यूरेशन बेटा लॉन्गर ड्यूरेशन याद रखो, आपको कितना होता है एग्जैक्ट एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, ठीक है, वो हमारे सिलेबस से आउट ऑफ पार्ट में चला गया वो फिर। ओके, तो उतना ड्यूरेशन आपसे नहीं पूछा जाएगा, आप सिर्फ ये याद रखो कि लॉन्गर ड्यूरेशन और शॉर्टर ड्यूरेशन। ओके, हाँ मैंने बताया था, बट टेंशन ना लो, वो कंफ्यूज करेगा ना आपको फिर। एक बार मैंने समझने के लिए हम लोगों ने कंसेप्ट देख लिए। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 147। 147 क्वेश्चन जो है यहाँ पे क्या पूछ रहा है, एक डायग्राम दिया है। ओके, ऑप्शन दिए इसमें ए बी सी और डी, ऐसे फोर ऑप्शंस यहाँ पे हम लोगों को दिख रहे हैं। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन पहले भी आया हुआ है शायद। ए पे क्या है, ये एल्वियोलाई है, बी शायद आरबीसी हो सकता है, सी जो है ये हमारा ब्लड कैपिलरी है, और डी जो है ये बेसमेंट सब्सटेंस हो सकता है। ठीक है, तो अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं कौन सा डेटा मैच हो रहा है। बी मतलब रेड ब्लड सेल्स, ठीक है, ये तो सही है, बट इधर साइड जब ये बी इधर आ गया तो ये कार्बन डाइऑक्साइड को ट्रांसपोर्ट नहीं करेगा, ये आरबीसी मतलब ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करेगा। तो ये ऑप्शन तो सही है, बट ये मैच नहीं हो रहा इधर। सी जो है एट्रियल कैपिलरी है, जो यहाँ की बात हो रही है, तो ये तो कार्बन डाइऑक्साइड लेकर आ रहा है, समझे। तो यहाँ पे ये क्या बोल दिया, पास ऑक्सीजन टू टिश्यू, ये भी गलत हो गया। ए एल्वियोलर कैविटी है, main site of exchange of respiratory gases, हाँ ये सही है। आज यार मार्कर पेन ना बहुत लैगिंग कर रहा है, पता नहीं क्या हो रहा है। ओके, अब पीसी को एक बार रीस्टार्ट करना पड़ेगा, रीस्टार्ट करेंगे तो फिर क्या मीटिंग एंड हो जाएगा। क्या करे, चलने दे या रीस्टार्ट करो, फिर से ज्वाइन करना पड़ेगा फिर आपको।
वॉइस ब्रेक नहीं हो रही है बेटा, सिर्फ पेन का लैगिंग हो रहा है ओनली यहाँ पर, ठीक है, मार्कर का। तो इस तरह से सी ऑप्शन जो है ये करेक्ट है। डी कैपिलरी वॉल है, नहीं वो तो बेसमेंट सब्सटेंस है, कैपिलरी वॉल नहीं है, बेसमेंट सब्सटेंस है। बाकी फंक्शन सही दिया उसने, ठीक है। चलो चलने देते तो फिर आगे बढ़ते हैं। Next question, chronic respiratory disorder जो है कौन सा है जो सिगरेट स्मोकिंग की वजह से होता है, बताएँगे? वेरी गुड, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। Emphysema is a chronic disorder, cigarette smoking से होता है। Okay, next question, reduction in pH of blood, blood में पीएच फॉल हो गया तो क्या होने वाला है बताओ? ब्लड में पीएच जैसे ही फॉल होगा तो क्या होगा? वेरी गुड, पीएच फॉल होगा तो हार्ट बीट का कोई इफेक्ट नहीं होता है, ब्लड की सप्लाई ब्रेन पे कोई इफेक्ट नहीं डालती है। हाँ, affinity of haemoglobin with oxygen ये हो सकता है, release bicarbonate ion by liver ये भी नहीं हो सकता। तो यहाँ पे ऑप्शन सी डायरेक्टली बेटा, ये सब कंफ्यूज करने के लिए अलग-अलग जगह के ऑप्शंस डाल दिए यहाँ पर, बट डायरेक्ट टू डायरेक्ट यहाँ पे कोई मेहनत नहीं करनी पड़ेगी इस ऑप्शंस को सोचने के लिए, समझे? Next question, lungs are made up of air fill sac like, ठीक है, sac the alveoli, they do not collapse after forceful expiration because, क्यों कोलैप्स नहीं होता? क्योंकि कितना भी आप एयर उस लंग्स से बाहर निकाल लो, कितने भी एयर बाहर निकाल लो, उसके बाद भी लंग्स में कुछ एयर प्रेजेंट रहता है, जिसकी वजह से लंग्स कोलैप्स नहीं होता। इसका इतना एयर बाहर हो गया लेकिन फिर भी है। कौन सा वॉल्यूम कहते हैं उसको? उस वॉल्यूम को रेसिडुअल वॉल्यूम कहते हैं, जिसकी वजह से ये कोलैप्स नहीं होता। तो करेक्ट ऑप्शन इसका डी आ जाएगा। Next question, which of the following vitamin is essential for the blood clotting? ये भी बहुत इजी है। विटामिन के जो है ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है, विटामिन डी जो होता है बोन्स में हेल्प करता है, ई जो होता है, ई क्या करता है? हेलो, इनफर्टिलिटी, ओके, इसमें हेल्प करता है। और विटामिन बी टेन पढ़े थे क्या हमने? बी ट्वेल्व पढ़े हैं, फॉलिक एसिड एनीमिया को रोकता है ये। Next, blood clotting can be prevented by adding oxalate और cigarette which form insoluble complex. क्या कहलाएगा बेटा?
क्या कहलाएगा ये? Very good. Blood clotting किसकी वजह से प्रिवेंट होती है? ठीक है, सिगरेट नहीं है, सॉरी, हाँ, साइट्रेट। जैसे कि फॉर एग्जांपल ब्लड क्लॉटिंग को प्रिवेंट यदि करना है, क्लॉटिंग को प्रिवेंट करना है, तो हम क्या करते हैं, कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम साइट्रेट इसका यूज करते हैं, जिसे एंटीकोगुलेंट रिएजेंट कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? एंटीकोएगुलेंट। अब ये क्या चीज है समझ लो थोड़ा सा, ठीक है। एंटीकोएगुलेंट रिएजेंट जो होते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल एक होता है EDTA, ethylene diamine tetra acetate, एक केमिस्ट्री में पढ़े होंगे आपने। उसके साथ ही साथ एक होता है कैल्शियम साइट्रेट, क्या होता है? Calcium citrate. उसी के साथ साथ एक होता है कैल्शियम ऑक्सलेट। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने एक इंजेक्शन लिए, ठीक है, और किसी का ब्लड आपने निकाल लिए बॉडी में से, वेंस, ठीक है। अब जैसे ही आपने ब्लड लिए तो ब्लड को लेने के बाद इसको आपको क्या करना पड़ेगा, किसी एक टेस्ट ट्यूब में आप इसको ट्रांसफर करोगे। अब यदि इस ब्लड को आप इधर ट्रांसफर कर रहे हो तो ये इमीडिएटली क्लॉट हो जाएगा, तो इसकी क्लॉटिंग को प्रिवेंट करना है तो हम ये जो रिएजेंट है इनमें से कोई भी एक रिएजेंट, ठीक है, दो से तीन ड्रॉप जो होता है, टू टू थ्री ड्रॉप इस रिएजेंट का हम लोग वहाँ पे ऐड कर देंगे। ऐड करते ही सेक करके इसको मिक्स कर लेंगे। तो अब क्या होगा, इस ब्लड को आप चार घंटे भी ऐसे ही रखोगे ना तो कुछ भी नहीं होने वाला, समझे। तो यहाँ पे क्या आएगा बेटा, कैल्शियम आएगा, ये तीनों नहीं होते हैं। ओके, आंसर तो कई स्टूडेंट दे दिए थे, बट I don't know उन लोगों को ये वाला एक्सप्लेनेशन मालूम था या नहीं, बट ये जो है ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। हाँ बेटा, बी नाइन होता है ना फॉलिक एसिड, हाँ बी टेन नहीं होता है, ठीक, बी टेन नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं, फॉलिक एसिड एनीमिया को रोकता है, ये बताया था मैंने। नेक्स्ट इस पे आते हैं हम लोग, एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड, ये जो प्रेजेंट होती है कहाँ होती है बेटा बताइए? एवी नोड बी टेन है या बी नाइन है? यार मैं, मुझे कंफ्यूज कर रहे हो आप लोग। B ten is folic acid है या बी नाइन है? एक्चुअली देखो ये वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, यार चेक करना पड़ेगा।
जानवी बोल रही बी नाइन, प्रहलाद बोल रहा बी टेन। फोलिक एसिड से बेटा एनीमिया को प्रिवेंट करता है, ये इतना पता है, ठीक है। अब इसका एग्जैक्ट जो सीक्वेंस है अब चेक करना पड़ेगा यार, मुझे भी अब कंफ्यूजन हो रहा है। ओके चलो देखते हैं, आगे देखते हैं, ठीक है। ये देखेंगे हम बाद में, चेक कर लेंगे बेटा, एक बार चेक कर लेना आप लोग भी, नहीं मिलता है तो मुझसे मैसेज कर देना, मैं आपको कंफर्म कर दूंगा। अभी मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। अब मिक्स टाइप के आंसर आ रहे हैं बेटा, कुछ बी नाइन बोल रहे हैं, कुछ लोग बी टेन बोल रहे हैं। ओके विजय बेटा बहुत प्रॉब्लम आ रहा है आपका नेटवर्क का शायद, है ना? रिज्वाइन हो रहा है बार बार जूम। विजय चेक कर लो नेटवर्क कनेक्शन प्रॉपर है या नहीं है, या फिर कहीं और एक्सेस हो रहा होगा डेटा तो वो प्रॉब्लम आएंगे, ठीक है, चेक कर लो एक बार। ओके आगे बढ़ते हैं। ह्यूमन हार्ट इज मायोजेनिक बिकॉज, अच्छा ये वाला देख रहे थे ना हम, 153, 153 में क्या पूछा है बेटा? एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड कहाँ प्रेजेंट होता है, ठीक है। लोअर क्या, right upper corner of right atrium, lower left corner of right atrium, right ventricle left, ये तो हो नहीं सकता। देखो ये हम लोग इस तरह से यदि हम देखें तो ये हो गया, ये हो गया, तो यहाँ पे साइनोएट्रियल नोड है और यहाँ पे एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड है, तो ये कौन सी जगह हो गई बेटा? ये लोअर हो गई, ठीक है। लोअर के बाद क्या कहलाएगा ये? लेफ्ट कॉर्नर कहलाएगा ये, क्योंकि इधर राइट है इधर लेफ्ट है, तो lower left corner of right atrium means answer इसका बी आएगा। समझ गए? ह्यूमन हार्ट मायोजेनिक होता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे इंपल्स जो जनरेट होता है किसकी वजह से होता है? वेरी गुड, साइनोएट्रियल नोड जो कि अपर राइट साइड में और राइट एट्रियम पे प्रेजेंट होता है। मतलब इसके ऊपर जो ऑप्शन ए था ये किस चीज को बता रहा था? ये बता रहा था साइनोएट्रियल नोड को, ठीक है। तो 154 का करेक्ट ऑप्शन बी आ जाएगा। 155 पे आते हैं अभी, क्या बोला बेटा यहाँ पे? फेटल हार्ट डक्टस आर्टेरियोसस, ये मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, याद है? याद है क्या बेटा, पढ़ाया था? तो डक्टस आर्टेरियोसस कहां पर कनेक्ट होता है? पहले तो ये बताओ बेटा डक्टस आर्टेरियोसस होता क्या है, क्या करता है ये?
याद आ रहा है कि किसी को? एक डायग्राम बना लेते हैं, देखो ये इस तरह से हम लोगों ने, ये देखो एक डायग्राम देखेंगे हम हार्ट का, ये ऐसा आ जाएगा। इसके बाद यार मार्कर ना आज सही नहीं चल रहा है, कैसे बनाऊं? हार्ट डिफेक्ट होता ना, हाँ बेटा वेरी गुड, हार्ट डिफेक्ट होगा, कलर चेंज नहीं हुआ, जस्ट वेट। हम्म, एक ये हो गया, फिर यहाँ से इस तरह से एक ब्लड जाता है वेंट्रिकल से, ये ऐसे, ये इस तरह से ही आगे जाएगा, ठीक है। ये हमारा ऐसा इमेजिन कर लो यार, ये बहुत दिक्कत हो रही है आज तो, ठीक है। तो भी कोशिश कर रहा हूँ बेटा ड्राइंग की, आपको समझ में अच्छे से आ जाएगा। ये इस तरह से सपोज ये हमारा हार्ट है, ठीक है, इधर साइड ये हमारा वेना कावा हो जाएगा, ये वाला सुपेरियर और इंफेरियर, और ये इस तरह से। तो ये हमारे ये फोर चैम्बर हो गए हार्ट के। कलर चेंज कर लेते हैं, ये एक हो गया, ये एक हो गया, और इधर साइड ये हमारा वेंट्रिकल है, ठीक है। तो अभी देखिए क्या होता है कि जब यहाँ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आगे ऐसा पास हुआ तो छोटे बच्चे का लंग्स तो डेवलप नहीं हुआ, लंग्स डेवलप नहीं हुआ तो ये वाला जो ब्लड है डीऑक्सीजनेटेड जो कि लंग्स में जाना चाहिए, तो लंग्स में जा पाएगा क्या? नहीं जा पाएगा। तो इसकी वजह से क्या होता है कि ये जो हमारा क्या कह सकते हैं हम लोग, पल्मोनरी आर्टरी जो है, ठीक है, क्या चीज जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके जा रहा था, तो ये पल्मोनरी आर्टरी यहाँ से डायरेक्टली हमारा ये एओर्टा जो होता है इससे कनेक्ट हो जाता है ऐसा। तो ये क्या होती है बेटा, ओपनिंग होती है, तो ब्लड डायरेक्टली यहाँ से इधर पास होता है। तो इसको क्या कहते हैं बेटा, डक्टस आर्टरियोसस, डायरेक्टली जो है ब्लड का फ्लो होता है। तो कहाँ प्रेजेंट होता है बेटा, पल्मोनरी आर्टरी और सिस्टमिक एओर्टा, मींस ये वाला ऑप्शन आएगा यहाँ पे, ऑप्शन बी। समझ गए? लेकिन बर्थ होने के बाद हम लोगों में क्या रहता है, ये क्लोज होता है। तो जब क्लोज हो जाएँगे तो उसके लिए क्या टर्म यूज होगा बेटा बताओ? क्लोज होने के टाइम पे टर्म क्या यूज होगा, याद आ रहा है किसी को? नहीं बेटा पार्थ, वेरी गुड वलिया, वलिया यार स्टडी बहुत हार्ड कर रही है, वेरी गुड बेटा, बहुत अच्छा पढ़ रहे हो यार आप, आपको बहुत सारी चीजें मालूम है अच्छे से। लिगामेंटम आर्टरियोसम, जा-, जानवी का भी आंसर आ गया, वेरी गुड बेटा, पढ़ाया था यार ये तो मैंने, लिगामेंटम आर्टरियोसम, भूल गए होंगे तो एक बार रिवीजन कर लो, ठीक है।
चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इसमें चलते हैं। ओके, अच्छा मुझे ये बताओ, आपसे एक क्वेश्चन है, जैसे कि सपोज ये मान के चलो कि आज संडे है और आज आप लोगों का एक टेस्ट पेपर है। आपने आज संडे तीन घंटे का जो टेस्ट पेपर दिए, टेस्ट पेपर देने के बाद कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो उसी दिन उस टेस्ट पेपर का एनालिसिस करते हैं? हैंड रेज करेंगे। कंप्लीट एनालिसिस। एनालिसिस का मतलब ये नहीं होता है कि सिर्फ देख लिए क्या सही है क्या गलत है, ऐसा नहीं। एनालिसिस का मतलब आप ये देखो कि जितने सही हैं वो तो आपको आते हैं, लेकिन जितने रॉन्ग हुए उस रॉन्ग वाले को एक एक को आप एनसीईआरटी में ढूंढो, या आपके पास कोई मॉड्यूल है तो उस मॉड्यूल में ढूंढो, और ये चेक करो कि आपसे गलती कहाँ हुई है, पहली चीज। दूसरी चीज ये देखो कि उस टेस्ट पेपर में कोई कीवर्ड जो है, कोई टर्मिनोलॉजी न्यू आई है क्या, वो देख लो। जो भी न्यू टर्मिनोलॉजी आई होंगी तो उसको चेक कर लो, ये देखो आपको मालूम है या नहीं मालूम। यदि मालूम है तो ठीक है, नहीं मालूम है तो फाइंड करो किसी ना किसी रिस्पेक्टेड जो भी मॉड्यूल है उसमें, और नहीं तो फिर रिस्पेक्टेड टीचर से आप उसको एज अ डाउट नोट करके रखो और वो आपके डाउट में आना चाहिए, समझे। और जो भी चीजें हैं, यदि आपको आज के पेपर में जितने क्वेश्चन इनकरेक्ट दिख रहे हैं आपको, इनकरेक्ट वाले को नेक्स्ट टाइम अगेन फिर से देखो, यानी नेक्स्ट टाइम फिर से वो क्वेश्चन पूछे गए तो आपसे फिर से गलती नहीं होनी चाहिए। यदि आप इस फॉर्मूला को यूज करोगे तो रियल में बेटा नीट में आप लोगों का एग्जाम, NEET exam में आपका सिलेक्शन बहुत आसानी से हो जाएगा, अच्छे स्कोर लेके आओगे आप, समझे। नीट क्लियर कर लोगे, नीट तो क्वालिफाई हर कोई कर लेगा, बट रैंक हमें लाना है। ओके, हैंड रेस हुआ कि कितने लोगों का हैंड रेस हुआ? किसी का नहीं हुआ? हुआ कुछ लोगों के? चलो बहुत से स्टूडेंट है। बाकी 63 का बैच अभी दिख रहा है जिसमें नियर अबाउट 10 स्टूडेंट के आसपास ही है जो इस प्रोसीजर को फॉलो कर रहे हैं। वलिया, वैष्णवी, प्रणय, आर्यन, खुशी, ईसा, सुमित, रिया, पार्थ, अथर्व, सिर्फ इतने स्टूडेंट है जो यहाँ पे इस टेक्निक को फॉलो कर रहे हैं। साक्षी, सावेरी, खुशबू, अब किसी का नाम नहीं आया होगा तो बता दो, ठीक है। तो ये स्टूडेंट है बेटा जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, बट, बट जैसे मैंने बताया वैसे आपको प्रैक्टिस करनी है। सारा अच्छे से पेपर सॉल्व करो, सॉल्व करने के बाद ये देखो कि कौन से इनकरेक्ट आए, इनकरेक्ट आए तो क्यों आए, रिस्पेक्टेड मॉड्यूल में या एनसीईआरटी में चेक करो उसको, कहाँ आपसे गलती हुई है, और इस तरह से। या फिर ऐसा तो नहीं कि कुछ क्वेश्चन पेपर में करेक्शन हो गया है, यदि ऐसा लगता है कि नहीं कुछ करेक्शन है तो इमीडिएटली जो है क्या चीज, आप लोग डायरेक्टली उसके करेक्शंस जो मुझे मैसेज करो, ठीक है, आपके प्लस फोर मार्क्स बढ़ जाएँगे बेटा। यदि आप मुझे प्रूफ के साथ भेजते हो कि सर इस क्वेश्चन में करेक्शन है, ये देखो प्रूफ, तो आपके प्लस फोर हो जाएँगे।
माइनस वन की जगह पे प्लस फोर हो जाएँगे, पाँच मार्क का डायरेक्ट डिफरेंस आता है, ठीक है। या जो मेहनत कर रहा है उसको फायदा मिलेगा, समझे? क्लियर हो गया? ओके, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कहाँ पहुँच गए हम लोग? हम लोग पहुँच गए क्वेश्चन नंबर 156 पर। The XCHANGE of material between the blood and interstitial fluid takes place through, कहाँ पर होता है बेटा ये? बहुत इजी है, कैपिलरी, इसमें डिस्कशन की नीड नहीं है। ओके, अब किसी को जहाँ पे लगेगा डिस्कशन वहाँ पे आप लोग बताओगे, मैं अब कंटिन्यू कर रहा हूँ यहाँ पर। ओके, वेरी गुड खुशी। देखो next question 157, slowing down of heart rate क्या कहलाता है ये? हार्ट रेट का स्लो होना ब्रेडिकार्डिया कहलाता है। ओके, नेक्स्ट इसमें आते हैं, heart rate is accelerate by, okay, heart rate accelerate किससे होता है? सिंपैथेटिक से होता है या फिर पैरासिम्पैथेटिक से होता है? और उसके बाद कौन सा हार्मोन या केमिकल सिक्रेट होता है उसकी वजह से होता है? बहुत ही कंफ्यूजन है। देखो आपको एक चीज बताता हूं, एक ट्रिक बताता हूं इसको याद रखने के लिए। आपको याद होगा हम लोगों ने डाइजेस्टिव सिस्टम स्टडी किए थे। डाइजेस्टिव सिस्टम में हम लोगों ने सलाइवेशन पढ़े थे। सलाइवरी ग्लैंड जो है वो क्या कर रहा था? सलाइवा का सिक्रेशन कर रहा था। और सलाइवा का सिक्रेशन इंक्रीज होता है किसकी हेल्प से बेटा? तो यहाँ पे भी इंक्रीज और डिक्रीज के लिए दो सिस्टम काम करते हैं। एक होता है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम और एक होता है सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। तो इसमें मैंने आपको ट्रिक बताया था कि जिसका स्पेलिंग बड़ा है वो सिक्रेशन को बढ़ा देता है। मतलब पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है सिक्रेशन को क्या करता है बेटा? सलाइवा के सिक्रेशन को इंक्रीज करता है और सिंपैथेटिक डिक्रीज करता है, समझे? तो हार्ट के रिस्पेक्ट में जस्ट इसके अपोजिट आएगा बेटा, हार्ट के रिस्पेक्ट में इसके जस्ट अपोजिट आएगा। हार्ट के रिस्पेक्ट में sympathetic nervous system heart beat को बढ़ा देगा ये वाला, और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम क्या करेगा? ये कम कर देगा। तो एक चीज तो हमको ये समझ में आ गई कि सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक क्या कर रहा है। याद कैसे रखना है ये भी मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। मैं एक दो जगह पे टेक्निक बता सकता हूँ बट बाकी जगह आपको फॉलो करना है। तो अब देखो हार्ट रेट एक्सेलरेट मतलब बढ़ रही है, बढ़ रही है किससे बढ़ रही है? तो जहाँ पे भी पैरासिम्पैथेटिक दिख रहा है आप उसको तो डायरेक्टली क्रॉस कर दो, दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, फिफ्टी फिफ्टी का ऑप्शन दे रहा हूं मैं आपको, समझे? तो पैरासिम्पैथेटिक जो है हार्ट रेट को क्या करेगा बेटा, कम करेगा। हमको बढ़ाते हुए पूछा उसने, तो बात आती है सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की। तो अब सिंपैथेटिक में यहाँ पे दो दिख रहे हैं, जिसमें एक इपिनेफ्रिन दिख रहे हैं और एक एसिटिलकोलिन। इपिनेफ्रिन और एड्रेनलिन, इसे इमरजेंसी हार्मोन कहते हैं। अब आप एक और चीज याद रखना कि हार्मोन ऑफ इमरजेंसी कौन सा होता है। तो इमरजेंसी हार्मोन की जब भी बात आएगी, इमरजेंसी कंडीशन में हार्ट बीट जो होगा वो क्या करेगा बेटा, इंक्रीज होगा। तो ऑब्वियसली बेटा इपिनेफ्रिन वाला स्टेटमेंट सही आएगा। मतलब इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसका करेक्ट ऑप्शन जो है वो क्या आएगा, option B is the correct answer for this question. समझे? क्लियर हुआ? तो इपिनेफ्रिन बढ़ा रहा है तो एसिटिलकोलिन क्या करता है ये बताइए, एसिटिलकोलिन क्या करता है, ये भी बढ़ाता है या कम करता है? कम करता है, समझे? तो इस तरह से आप क्वेश्चंस को याद रख सकते हो। देखो कितना अच्छा ट्रिकी क्वेश्चन था ये और कितना सारा कनेक्शन इस क्वेश्चन में था। तो ऐसे इस पेपर में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस आए बेटा जो रियल में आपकी मेंटल एबिलिटी को बढ़ा देंगे। मतलब इस पेपर को आप दो से तीन बार सॉल्व करोगे और सॉल्व करने का तरीका ऐसे ही होगा जैसे मैं अभी आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूँ। सारे ऑप्शंस आप लोगों को सॉल्व करना है और नोटबुक में लिख के रखना है, समझे? या फिर इतनी मेहनत नहीं कर सकते तो अभी ये फोर्थ पार्ट है हमारा इस पेपर डिस्कशन का, तो एक काम करो, पेपर डिस्कशन वाले चारों वीडियो को फिर से देखो और देखने के बाद उसके नोट्स बनाओ। और फिर ऐसा कहीं होगा कि कुछ कुछ क्वेश्चन में मैंने डिस्कस नहीं किया हूँ सारे ऑप्शंस को, तो उन ऑप्शंस को आप ढूंढो और नहीं मिलते तो फिर मुझे मैसेज करो कि सर आपने पेपर डिस्कशन में सारा लिए बट ये वाला जो है डिस्कशन में डिटेल में नहीं आया, तो क्या आप इसका एक्सप्लेनेशन डिटेल में मुझे दे सकते हो क्या? ठीक है, फिर मुझसे टाइम लो और फिर मैं आपको टाइम प्रॉपर वे से आपको टाइम जो है डिसाइड करके वो आपको समझा दूंगा, समझे? क्लियर हो गया? तो इस तरह से बेटा एक एक क्वेश्चन पे हमको जाना है बायोलॉजी के, तब आपका रैंक जो है वो डिसाइड होगा। ठीक है, मैं जितने रूल्स बता रहा हूं उसको फॉलो करो। रियल में आप जो मैं बता रहा हूं ऐसा करोगे, बायो में आप 360 आउट ऑफ 360 लेके आओगे, बहुत आसान है, बहुत टफ नहीं है। ठीक है, और सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस्ड ही है। ठीक, और कुछ क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है वो तो मैंने रखा ही हूँ बेटा, जो मैंने क्लास में पढ़ाया हूँ। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इसमें चलते हैं हम लोग। अब आते हैं बेटा वैगस नर्व। मैंने वैगस नर्व जो है डिटेल में तो नहीं पढ़ाया, लेकिन तो भी मैंने वहां पे जिक्र किया था, थोड़ा सा थोड़ा सा एक टर्म यूज किया था कि एक नर्व होती है वैगस नर्व, जो हमारे ब्रेन से हमारे जो ऑर्गन है हार्ट तक के, या फिर हमारे आगे जो है आती है, किडनी तक के जाती है, जो कि क्या करता है। तो अब देखो हार्ट रेट के रिस्पेक्ट में क्वेश्चन पूछा। Very good Parth, very good, पढ़ लिया आपने? टेन क्रेनियल नर्व होती है, पेयर में होता है बेटा, ten and twelve pair of cranial nerve present होती है, ठीक है। टेन भी होता है, ट्वेल्व भी होता है, बट लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जैसे जैसे एनिमल का बढ़ते गया है उसके अकॉर्डिंग होता है। इस इस चैप्टर के बाद में हम पढ़ेंगे, आपके एनसीईआरटी में नहीं दिया बट मैं पढ़ाऊंगा आपको, ठीक है। तो अब वेगस नर्व की यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है, और हार्ट रेट जो है वेगस नर्व हार्ट रेट पे क्या इफेक्ट करेगा? तो वेगस नर्व जो होता है बेटा ये डिक्रीज करता है, ठीक है, क्योंकि वहां से सिग्नल जब आता है तो इमीडिएटली एसिटिल कोलिन सिक्रेट होता है और क्या करेगा, वो डिक्रीज करता है। मैंने आपको ड्राइंग से समझाया था वो अलग पार्ट। तो 159 का यहाँ पे क्या आएगा आंसर, बी आ जाएगा। इंक्रीज करता है नहीं, डिक्रीज करेगा। ओके, वॉइस एक्सेस चाहिए। Vagus nerve stimulate the heart rate, just wait. Atharva Kadu बेटा आपका हैंड रेज हुआ, आपको वॉइस नहीं आ रही है क्या मेरी? आपका तो यहाँ पे मुझे वो दिख ही नहीं रहा है। हाँ बेटा बोलो।
सर वेगस नर्व जो है ना उसके वजह से आपने बताए थे कि इंक्रीज होता है, क्योंकि जो वेगस नर्व है वो जो पूरी इंफॉर्मेशन है किडनी के पास लेकर जाता है, जहाँ पे एड्रिनल ग्लैंड जो होता है वो एड्रिनलिन और एड्रिनलिन और एपिनेफ्रिन रिलीज करता है, जिसके वजह से तो इंक्रीज होगा ना।
देखिए वेगस नर्व के रिलेशन यदि हम देखें रिस्पेक्ट टू सिक्रेशन, तो एसिटिल कोलिन यदि सिक्रेट हुआ, एक मिनट मैं चेक कर लेता हूँ, ठीक है। आ, मेरा डेटा मेरे पास नोट्स तो अभी है नहीं बेटा, मैं फिलहाल बाहर हूँ।
सर एड्रिनलिन रिलीज होता है ना?
मैं देख एक मैं कंफर्म करके बता रहा हूँ बोलिए बेटा आपको, ठीक है। ये क्वेश्चन को मैं लास्ट में कंफर्म करके आपको क्लियर कर दे रहा हूँ क्या आएगा इसमें।
यस
ओके, हाँ हाँ ठीक, ओके आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे हम लोग।
यस सर।
और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है question number 160, ventricle are related to, बताइए बेटा वेंट्रिकल जो है ये किससे रिलेटेड है? क्या आएगा इस क्वेश्चन में? हार्ट से रिलेटेड है, कुछ भी कंफ्यूजन नहीं है यहाँ पर तो, ठीक है। ब्रेन और किडनी का कोई रिलेशन नहीं है यहाँ पर, तो 160 का तो डायरेक्टली आंसर जो है यदि हम देखें, एक मिनट, वेंट्रिकल इसमें आपको आंसर में आंसर की में गलत दिया होगा बेटा इसमें शायद आपको, है ना? सी कैसे आएगा? अच्छा हाँ हाँ समझ गया समझ गया समझ गया। देखिए बेटा ब्रेन और हार्ट दोनों से होता है, क्योंकि वेंट्रिकल मींस देखो यदि हम डायरेक्टली देखें तो हार्ट के चैम्बर का एक पार्ट है, बट वेंट्रिकल की यदि हम बात करें तो ब्रेन का जब मैं एनाटॉमी आपको पढ़ाऊँगा तो उसमें भी वेंट्रिकल होता है। मीन्स यहाँ पे इसका करेक्ट ऑप्शन जो है सी आएगा। ठीक है, तो फिलहाल तो देखो आ, आप लोग हार्ट का वेंट्रिकल याद रखो, ब्रेन का एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर जो है उसमें कैविटी होती है बेटा इस तरह से ब्रेन की भी मैं डायग्राम ड्रॉ नहीं कर सकता तो भी समझ लो, इस तरह से इनसाइड में जो कैविटी होती है तो उसे में मतलब उसे वेंट्रिकल कहते हैं। तो वो ब्रेन और हार्ट दोनों से रिलेटेड होता है, समझे? हाँ, जहाँ पे सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड जो है वो क्या होगा, सिक्रेट होगा। ठीक है बेटा, तो वेंट्रिकल से रिलेटेड पार्ट में ब्रेन वाला आपको आगे नेक्स्ट लेक्चर में समझाने वाला हूं। ओके, चलो नेक्स्ट इसमें आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, मैक्सिमम सरफेस एरिया सर्कुल क्या दिया है, circulating system is seen in surface area circulatory system में कहां देखने को मिलेगा? वेरी गुड, क्यों? क्योंकि कैपिलरी जब बहुत सारे पार्ट में डिवाइड होंगी, ठीक है, तो सबसे ज्यादा वहीं पे देखने को मिलेगा। तो इसका आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा, डी रहेगा। Next, which of the following is absent in human? चलो आंसर देंगे, ह्यूमन में क्या एब्सेंट होता है? वेरी गुड, देखो हिपैटिक वेन हमने पढ़े थे। हिपैटिक वेन मतलब देखो यहाँ पे हम लोगों ने जो कंसेप्ट देखे थे, जिसमें क्या देखे थे बेटा, पहली चीज तो इस तरह से ये हमारा स्टमक हो गया, फिर स्टमक के बाद फिर हम आगे बढ़ते इधर साइड, तो ये हमारा क्या हो गया, इंटेस्टाइन। इधर से जो है लीवर के पास जो जा रहा है, ठीक है, सब्सटेंसेस, ठीक है, मींस जो भी एब्जॉर्ब हुआ सब्सटेंसेस है, ये किसकी हेल्प से जा रहा है बताओ, क्या कहलाता है ये, क्या कहलाता है ये, रीनल पोर्टल वेन। तो यहाँ पे, और फिर इसके बाद इधर से जाएगा इधर हिपेटिक वेन, और इधर से जब वापस आएगा तो क्या कहलाएगा, हिपेटिक आर्टरी। ठीक है, तो इस तरह से हिपेटिक वेन भी होता है, रीनल पोर्टल वेन भी होता है, okay, but hepatic portal vein नहीं होता है। हाइपोसियल पोर्टल वेन भी होता है जो ब्रेन के साथ कनेक्शन होता है बेटा हमारा, पिट्यूटरी ग्लैंड वाला मैंने आपको कंसेप्ट बताया था।
ठीक है, तो हाइपोसियल पोर्टल वेन जो होती है मींस जैसे कि फॉर एग्जांपल ब्रेन हाइपोथैलेमस का पिट्यूटरी ग्लैंड से जो कनेक्शन होता है ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का, तो उस सिस्टम को हाइपोसियल पोर्टल सिस्टम कहते हैं। ओके, इतना इंफॉर्मेशन सफिशिएंट है इस पोर्शन के लिए, इससे ज्यादा डिटेल हम लोगों को नहीं जाना है। ठीक है बेटा, समझ में आ गया, क्लियर हुआ? ओके चलो तो नेक्स्ट इसमें जाते हैं हम लोग, और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, hardening and losses of elasticity of arteries is called. Hardening की बात हो रही है बेटा, तो हार्डनिंग मतलब आर्टेरोस्क्लेरोसिस होता है ना। चलो तो इसमें कुछ डिस्कशन नहीं चाहिए। Inability of heart to pump sufficient blood is called, called क्या कहलाएगा बेटा? सफिशिएंट अमाउंट में जब ब्लड पंप नहीं हो पा रहा है तो वो कहलाता है हार्ट फेलियर। नेक्स्ट इसमें आते हैं, which of the following is correct regarding ECG. ECG के रिस्पेक्ट में यदि हम देखें और क्या पूछा है, करेक्ट ऑप्शन पूछा है, तो करेक्ट क्या होगा? पहली चीज, by counting the number of QRS complex that occur in given time period, the heartbeat rate of a person can be determined. क्या बोल रहा है? QRS complex heart beat rate person का डिटरमाइन होता है। हाँ होता है बेटा, ये सही है। पी वेव एट्रिया के कॉन्ट्रैक्शंस को बताता है, दोनों भी एट्रिया, बी ऑप्शन भी सही है। ठीक है, पी वेव किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है? तो पी वेव दोनों भी एट्रिया जो है इसके कॉन्ट्रैक्शन को बता रहा है, ये करेक्ट है। टी वेव जो है वेंट्रिकल का रिलैक्सेशन बताता है, ये भी सही। मींस इसका करेक्ट ऑप्शन क्या आएगा? और कैंसरस प्रिपरेशन ऑफ डब्ल्यूबीसी, जिसे ल्यूकेमिया कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं इसे? ल्यूकेमिया, ये भी पढ़े हम लोगों ने। Platelets are form due to breakdown of large cells. तो लार्ज सेल जो होती है वो कौन सी होती है? मेगा कैरियोसाइट होती है। जब ब्रेक होता है तो उससे प्लेटलेट्स का फॉर्मेशन होता है। The role of platelets is, platelets का रोल क्या है बताओ? ब्लड को क्लॉट करना या ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करना? ब्लड को क्लॉट करना। तो इसमें भी कुछ भी ऐसा कंफ्यूजन वाला पार्ट नहीं है, डायरेक्ट हमें मालूम है। ठीक, erythroblastosis fetalis can occur in blood group, father का पॉजिटिव होना चाहिए और मदर का नेगेटिव होना चाहिए। मींस आरएच पॉजिटिव फादर और मदर नेगेटिव होगा तब एसडीएन होता है, सही है, ऑप्शन सी आएगा। रेसस एंटीजन जो प्रेजेंट है, कहां पे प्रेजेंट है बेटा रेसस एंटीजन बताएंगे? रेसस एंटीजन जो है बेटा ये आरबीसी की सरफेस पर ही प्रेजेंट होता है, पढ़े हम लोगों ने। रेसस एक्चुअली रेसस मंकी है, वहां से सबसे पहले डिस्कवर्ड हुआ था, इसलिए इसको रेसस नाम दे दिया है, सिर्फ याद रखने के लिए बस। ओके, नोमेनक्लेचर तो सबका चाहिए ना, तभी तो हम हर किसी की आइडेंटिटी जो पहचान पाएंगे। 171, which of the following is not a common symptoms in both protein energy malnutrition disease जिसे बोलते हैं marasmus and kwashiorkor. Common symptoms दोनों में कौन से नहीं होते हैं? तो यदि हम देखें तो इसमें देखिए मसल्स थिन होती है, प्रोटीन का डेफिशिएंसी दोनों में होगा तो होता ही है, जिसकी वजह से ब्रेन का डेवलपमेंट भी रुक जाता है। लेकिन ओडिमा जो होता है, बॉडी पार्ट की स्वेलिंग, ये किसकी वजह से होता है बेटा? हेलो, मैरास्मस में होगा या क्वासियोरकर में होगा, ये बताइए, देखते कितने लोगों को याद है। Extensive oedema and swelling kwashiorkor में होता है। वेरी गुड हर्षिता। बाकी लोग यही है, कई लोगों को नहीं मालूम, ये मालूम होना चाहिए बेटा ओडिमा किसमें होता है। ठीक, चलो नेक्स्ट इसमें आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सेकंड बेटा, हाँ एक कॉल आ रहा है, मैं बता देता हूँ, अर्जेंट है। ओके हाँ, तो मुझे बताओ बेटा मैरास्मस जो है और क्वासियोरकर किस टाइप के चिल्ड्रन में या बच्चों में या फिटस में किसमें होता है? क्वासियोरकर किसमें होता है और मैरास्मस किसमें होता है? Marasmus less than 1 year, very good very good. Infant की बात होती है, मैरास्मस उससे ऊपर क्वासियोरकर होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं 172। क्या पूछा है? Which of the following does not occur during the inspiration? Contraction of phrenic muscles, increase the thoracic cavity, contraction of internal intercostal muscles, contraction of external intercostal muscles. इसका भी एक्सप्लेनेशन का नीड नहीं है, बहुत अच्छे से पढ़ाया हूं मैंने आप लोगों को ये भी, ठीक है। क्या आएगा इसका आंसर? अच्छा कोई भी मैकेनिज्म बता दो क्या होता है, किस चीज की बात कर रहे हैं हम लोग? इंस्पिरेशन की हम बात कर रहे हैं। इंस्पिरेशन की हम बात करेंगे तो क्या होगा बेटा?
अब एक तो एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स होती है और एक इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स होती है, फिर उसके बाद डायफ्राम आता है, ठीक है। तो अब देखिए इंस्पिरेशन में क्या होगा, एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होती है, ये कॉन्ट्रैक्ट होगा तो इंटरनल रिलैक्स होगा, डायफ्राम भी क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा, कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से ये फ्लैट हो जाता है, जिसकी वजह से वॉल्यूम ऑफ थोरेसिक कैविटी क्या होता है बेटा, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। थोरेसिक कैविटी इंक्रीज होगा तो इंट्रापल्मोनरी प्रेशर जो होता है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, और जब ये डिक्रीज होगा तो इसकी वजह से फाइनली इंस्पिरेशन का प्रोसेस होता है, ठीक है। याद है ना बेटा जिन लोगों ने क्लास की है, ऐसा तो नहीं कि अच्छे से ये फिर से एक्सप्लेन करूँ मैं, इफ यू नीड तो ठीक है, नहीं तो हम आगे बढ़ते हैं। नो नीड, ऐसा कोई पर्सन है जिसे नीड है, याद है सभी को? चलो बहुत अच्छे से प्रैक्टिस किया हम लोगों ने इस चीज का, चलो याद है तो आगे बढ़ते, नहीं तो पेपर डिस्कशन में ही बहुत लंबा टाइम जा रहा है, चार लेक्चर इसी डिस्कशन में हो गए। यदि एक ही टेस्ट पेपर का चार हम लोग डिस्कशन करेंगे तो फिर क्या होगा। फिर इस बार मैंने आपको क्या कहा था, लोकोमोशन और एक्सक्रीशन दोनों भी रखूँगा मैं, बट इस बार ऐसा होगा कि सिर्फ एक्सक्रीशन ही आने वाला है आपको, मुझे ऐसा लग रहा है। लोकोमोशन हमारा स्टार्ट ही नहीं हुआ ना, तो फिर एक्सक्रीशन वाले चैप्टर का टे-, टेस्ट होगा आपको, आप लोगों का। फिर लोकोमोशन जहाँ तक पढ़ाऊँगा वो भी आएगा, लेकिन अभी आगे के लेक्चर बच्चे हमारे पास, इस वीक में चार लेक्चर हम लोगों के हाथ में, तो आज तो पहले ही लेक्चर है ना, तीन लेक्चर में बहुत कुछ पोर्शन हो जाएगा, ठीक है। हाँ, आपसे डेली थ्री लेक्चर्स, थ्री, हाँ थ्री लेक्चर्स हर दिन होंगे और वीक में फोर लेक्चर्स रहेंगे आपके अब, ओके। अब धीरे धीरे टाइम बढ़ते जाता है ना बेटा, अब आपका ट्रांजिशन हो रहा है इलेवन से ट्वेल्थ की तरफ ट्रांजिशन हो रहा है आप लोगों का, तो लेक्चर्स भी बढ़ेंगे, सिलेबस भी बढ़ेगा, ओके, टारगेट भी बढ़ेगा और पढ़ना भी बहुत सारा पड़ेगा आपको। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इसमें चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अभी हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हम लोगों का कौन सा है, the maximum volume of air person can breathe in in a forceful expiration, क्या कहलाता है बताओ? मैक्सिमम, क्योंकि यहाँ पे क्या बोला है, पर्सन ब्रीथ कर रहा है फोर्सफुल, मतलब बाहर निकालने के बाद ब्रीथ कर रहा है, तो ऑब्वियसली वाइटल कैपेसिटी ही आएँगी वो। अब कई स्टूडेंट यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं, आईआरवी पे चले जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पहचानना हमको।
तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट की हम बात करें तो क्या बोल रहा है यहाँ पे, partial pressure of oxygenated blood 95 होता है। फिर carbon dioxide is 10 times more soluble than oxygen. 10 times होता है क्या? नहीं, 20 टू 25 टाइम्स होता है। यहीं पे करेक्शन आ जाएगा। ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। 70% CO2 bicarbonate के फॉर्म में जाता है, 97% CO2 oxygen transport होता है। यहाँ पे एज, यहाँ पे ये टाइपिंग मिस्टेक हो गया। क्या आएगा बेटा यहाँ पर? आरबीसी आएगा। ओके, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, यहाँ पे आरबीसी आएगी। Next question, select the condition, क्या बोल रहा है, which causes shifting to oxygen haemoglobin dissociation curve. किधर साइड बेटा? Shift curve to the left. Okay, देखो ये ऐसा हम लोगों ने ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व देखे थे जो कि सिग्मॉइड होता है। यदि इधर आ गया तो राइट हो गया, इधर गया तो लेफ्ट हो गया। राइट में ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन का डिसोसिएशन ज्यादा है और इधर ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की एफिनिटी बहुत ज्यादा है। ठीक है, तो इधर डिसोसिएशन ज्यादा मतलब CO2 का कंसंट्रेशन बढ़ गया है, CO2 बढ़ेगा तो H plus का कंसंट्रेशन बढ़ेगा, मतलब पीएच जो है वो क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा, मतलब टेम्परेचर क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो ये सारी कंडीशन राइट साइड की है और लेफ्ट की हमको देखना है। तो हाई पी वैल्यू राइट में आ रहा था, हाई टेम्परेचर राइट में आ रहा था, H plus concentration ये जाएगा बेटा लेफ्ट में। डिक्रीज O2, O2 का कोई रिलेशन नहीं है, मतलब इसका करेक्ट आंसर सी आएगा। याद है ना सभी को? ऑक्सी हीमोग्लोबिन जो है एफिनिटी इंक्रीज हो रहा है तब जाके ही लेफ्ट में जाएगा। याद है? ऐसा कोई पर्सन जिसे नहीं समझा, नहीं समझा हो तो पूछ सकते हो, अदरवाइज हम आगे बढ़ेंगे। चलो आगे देखें, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। What amount of oxygen is delivered to tissue by 100 ml blood under normal physiological condition? Simple है यार ये तो, ठीक है। नॉर्मल फिजियोलॉजिकल कंडीशन की बात कर रहे हैं, 5 ml भर आएगा। Next respiratory rhythm centre medulla है, और मेडुला जो है एक तो रिस्पॉन्सिबल है किस चीज के लिए बेटा, ब्रीथिंग को रेगुलेट करने के लिए। ये भी इजी है, इसमें भी कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following insignificant role in regulation of respiratory rhythm. Oxygen पढ़े थे हमने, इसका कोई रोल नहीं रहता, बाकी सब रहता है। Which is occupational pulmonary disease. Occupational कौन सा है बेटा? सिलिकोसिस, ये भी पढ़ाया था मैंने एग्जांपल आप लोगों को। और release of pancreatic juice stimulated by, किससे होता है बेटा पेनक्रेटिक जूस का रिलीज होना, किससे स्टिमुलेट होगा ये?
हेलो, दो ही थे, सिक्रेटिन था और कोलिसिस्टोकाइनिन था, सीसीके। अब बताओ एंजाइम किससे सिक्रेट होता है और हार्मोन किससे, बाइकार्बोनेट किससे सिक्रेट होता है? हाँ, इसका आंसर सिक्रेटिन आएगा। वेरी गुड, याद हो गया या अभी भी कंफ्यूजन है? Very good. Secretin bicarbonate, CCK for enzyme. Endocrine exocrine नहीं बोला प्रहलाद, सीसीके और सिक्रेटिन का रोल पूछ रहा हूं। कंफ्यूजन है तो याद करो ना बेटा, बार बार उसको प्रैक्टिस करके देखो, नहीं तो लास्ट एग्जाम के लास्ट टाइम पे प्रॉब्लम आएंगी, समझे? ठीक, जो जो कंफ्यूजन हुआ है आप लोगों का, सारा कंफ्यूजन जो है मैं क्लियर कर दे रहा हूं। सबसे पहली चीज तो देखो, हम लोग विटामिन देख रहे थे, तो विटामिन जो है B nine is the folic acid, ये आप लोग याद रखेंगे, समझ गए। फिर उसके बाद पेनक्रियाज के जो एंजाइम है, एक तो कोलिसिस्टोकाइनिन और दूसरा जो है क्या चीज है, सिक्रेटिन। तो अभी यहाँ पे देखिए कोलिसिस्टोकाइनिन और सिक्रेटिन जो है ये कैसे याद करना है, हम आज इस चीज पे बात करेंगे। पहले तो सिक्रेटिन जो है पेनक्रियाज में क्या कर रहा है बेटा, बाइकार्बोनेट आयन के सिक्रेशन को बढ़ा देता है। और कोलिसिस्टोकाइनिन जो है ये क्या करता है बेटा, एंजाइम के सिक्रेशन में हेल्प करता है। हेलो, अब मुझे ये बताओ आप लोग कैसे याद करोगे बेटा, उसको करेक्ट कर लेना, लेबलिंग में हो सकता है मिस्टेक हो गया होगा, मुझे याद नहीं है, ठीक है। अब यार हर किसी से थोड़ी बहुत तो गलती होती है, ह्यूमन एरर होता ही है, ठीक। अभी मुझे याद नहीं मैंने उस टाइम पे क्या बताया था, यदि मैंने कुछ गलत बता दिया होगा तो अभी जो बता रहा हूं वो सही है, ठीक है, तो वो वाली बात आप याद रखोगे। तो अभी बताओ, अच्छा चलो इसका ट्रिक बना के दो पहले, कोलिसिस्टोकाइनिन और साथ ही साथ सीसीके जो है इसका ट्रिक बनाइए, कैसे याद करोगे इसे, क्योंकि इसके बाद सेम कंफ्यूजन फिर से नहीं होना चाहिए, सेम कंफ्यूजन फिर से नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं, कुछ रिदम, रिदम में ट्रिक बनाओ बेटा, रिदम में। आज मैं आप ही लोगों को चांस दे रहा हूं, रिदम में आप लोग बनाएंगे।
रिकॉर्डिंग ऑन है। हाँ क्या है, जैसे कि हम वेगस नर्व की हम बात करें तो वेगस नर्व जो है जनरली हार्ट रेट को लोअर करने में हेल्प करता है बेटा, ठीक है। अब मैंने बताया है, ठीक है। तो वेगस नर्व जो है, कौन सा क्वेश्चन था हमारा ये क्वेश्चन नंबर हम लोग जो देख रहे थे, किधर गया हमारा, कितने नंबर का क्वेश्चन था बेटा ये? अ, बेटा कौन सी रिकॉर्डिंग में है मैं एक बार चेक कर लूंगा, ठीक। बट फिर भी जो है वेगस नर्व अभी मैं जो बता रहा हूँ वो, ओके स्टूडेंट नेटवर्क का इश्यू आ गया था। वेगस नर्व आप याद रखिए कि ये हार्ट रेट को डिक्रीज करता है, ठीक है। मुझे लेक्चर नंबर बता देना, मैं एक बार चेक कर लूंगा, बाय मिस्टेक यदि गलत बता दिया होगा तो उसको हम करेक्ट कर लेंगे, ठीक है बेटा। वलिया रिस्पॉन्स करो, डिक्रीज द हार्ट रेट, यही आप याद रखो। मैकेनिज्म्स मैं आपको समझा दूंगा कि कैसे ये होता है, ठीक है, लेक्चर टेन में, ठीक है बेटा। मैं देख लेता हूँ, एक बार चेक कर लेता हूँ और इसके साथ इसका मैकेनिज्म्स जो है मैं आपको क्लियर करवा दूंगा। तो ठीक है बेटा, आज हमारा जो है टेस्ट पेपर फाइनली डिस्कशन जो है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट इसमें लोकोमोशन हम स्टार्ट करेंगे। आप लोगों को मैंने एक होमवर्क दिया था, टू जीरो सिक्स बोन के नाम आपको याद करने हैं, क्योंकि मैं जब समझाऊंगा तो इजीली याद हो जाएंगे। कुछ ट्रिक भी मैं बताऊंगा आप लोगों को, बट आप लोग अपना जो टास्क है वो कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो फिर लेक्चर का एंड करते हैं। वेरी गुड अथर्व, आपको याद होगा, बहुत अच्छी बात है, बाकी लोग भी याद करेंगे। बोले बेटा आपका एक और कुछ प्रॉब्लम आ रहा था, कोई उसको देखते हुए वो सॉल्व हुआ क्या लेक्चर्स को लेकर? मुझे दिखा नहीं वहां पे। ओके बेटा, ओके ईशा, मैं अभी लेक्चर टेन चेक कर ले रहा हूँ। और आप कोई तो भी डिसीज वाला, हार्ट से रिलेटेड डिसीज वाला है ना, हार्ट डिसीज वाला वीडियो अपलोड जो है, वीडियो हार्ट डिसीज वाला अपलोड है बेटा, वो एक्चुअली उसका नेम जो है वो दूसरे टर्म में होगा हार्ट डिसीज वाले का, ठीक है। आपको मैंने उसी के लिए कॉल भी करने के लिए बोला था, मैं अभी देख के आपको मैं मैसेज पोस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। आप मैसेज में चेक कर लेना, मैं आपको या तो लिंक प्रोवाइड कर दूंगा या फिर मैसेज में पोस्ट कर दूंगा, ठीक है। चलो एंड करते हैं फिर आज का class. Bye bye, thank you.